next 6 part جو है वो है 2 over x minus 9 is equal to 1 over x minus 3 ये भी हम जो हमने 5th part किया है उसी की तरह पहले हम इस equation को simplify करेंगे जैसे हमने ये working किया है बिल्कुल उसी तरह फिर जब equation standard form में आजेगी तो फिर उसकी factorization करेंगे तो इसका जो LCM है इस question की तरह क्योंकि यह दोनों denominator जो है simplest form में है, मजी simplify नहीं हो सकते और दोनों में कुछ भी common नहीं है common multiple नहीं है तो लिएदा दोनों का product LCM आजेगा तो LCM को हम first denominator पर divide करेंगे तो x-3, x-3 के साथ cancel होजेगा उपर x-4 आजेगा x-4, इदर उपर minus 1 है तो x-4, x-4 के साथ cancel होजेगा तो उपर x-3 आजेगा यह 2 over x-9 as it is 1 को हम multiply करेंगे तो क्योंकि यह plus 1 है तो अंदर वाले number change नहीं होंगे तो यह x-4 आजेगा minus 1 को जब हम इन से multiply करेंगे तो इन दोनों के sign change होजेगे तो यह minus x और plus 3 आजेगा x को पहले हम इस x से multiply करेंगे तो x के रहा गया x को minus 4 से multiply करेंगे minus 4 x आजेगा फिर minus 3 को x से multiply करेंगे तो minus 3 x आजेगा minus 3 को minus 4 से multiply करेंगे यह plus 12 आजेगा यह minus x और यह plus x cancel होजेगे यह 2 over x minus 9 as it is इदर से माले पास minus 4 plus 3 तो यह इन दोनों को add करेंगे तो minus 1 आजेगा denominator में आगया x के है minus 4 और minus 3 minus 4 और minus 3 को add करेंगे तो minus 7 x आजेगा plus 12 cross multiply करेंगे यह वाली expression दूसी side पर जाएगी तो 2 के साथ multiply होजेगी इसी तरह x minus 9 इदर divided है right side पर जाएगा तो multiply होजेगा 2 को हम multiply करेंगे तो यह आजेगा 2 x square minus 14 x plus 24 minus 1 को multiply करेंगे तो minus x और minus 1 minus 9 से multiply होगा तो plus 9 आगया 2 x square minus 14 x plus 24 यह minus x दूसी side पर जाएगा तो plus x और plus 9 दूसी side पर जाएगा तो minus 9 2 x square minus 14 x plus x minus 14 plus 1 यह minus 13 x आजेगा 24 minus 9 24 में से 9 minus करेंगे तो यह आजेगा plus 15 अब इदर जो a है वो 2 है और b जो है वो minus 13 है और c है 15 a और c को multiply करेंगे तो यह आजेगा 2 multiply by 15 यह आगया 30 क्योंकि इसका sign positive है plus 30 है तो लहाद हम ने जो दो number यूज करने है उन दोनों का sign सेम होगा और वो sign जो b का sign है जैसे कि इस question में b negative है तो दोनों number के साथ minus का sign हाएगा और क्योंकि यह positive है इसलिए दोनों number को add करेंगे अगर यह negative हो तो फिर दोनों number का difference लेते है तो 10 और 3 ऐसे number है जिन को multiply करें तो 30 है और जिन को add करें तो minus 13 आजेगा क्योंकि इसके साथ minus है तो 10 के साथ भी minus और 3 के साथ भी minus हाएगा तो minus 10 और minus 3 को add करेंगे तो minus 13 आजेगा और minus 10 को minus 3 से multiply करेंगे तो plus 30 आजेगा तो यह equation जो है वो कुछ इस तरह से आजेगी 2x के है minus 10x minus 3x plus 15 is equal to 0 पहली दो टर्म में से 2x कॉमन है bracket में x minus 5 आजेगा इन दो में से minus 3 कॉमन आएगा यह जो sign होगा यह अपने इदर कॉमन ले लेना minus है तो minus plus है तो plus इस से फिर यह bracket जो है वो same आएगी bracket के sign भी same होगे अब हमने minus 3 कॉमन लिया है यह bracket आप देख सकते हैं gain same होगे तो x minus 5 को हम 3 कॉमन लेंगे तो इदर से मारे पास 2x आजेगा और इदर से आगया minus 3 दो no factors को हम 0 के equal put करेंगे reason मैं आपको first question में बता चुका हूँ minus 5 दूसरी साइड पे जाएगा तो यह आगया plus 5 एक answer आगया plus 5 minus 3 दूसरी साइड पे जाएगा तो plus 3, 2 multiply हो रहा है उस साइड पे जाएगा तो divide यह हमारे पास second answer आगया दोनों को हम solution set में लिखेंगे solution set हमारे पास आगया 3 over 2 and 5 तो यह थी हमारे आज की वीडियो जिसमें हमने exercise 1.1 का question number 2 जो है वो solve किया जिसमें हमने quadratic equation को solve करना था factorization की मदद से तो हमने यह question number 2 complete किया अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो आप चैनल को जरूर सबस्क्राइब करें और bell icon को भी प्रेस करें और ताके आप जो है वो मजीद वीडियो जो है math से related stats से related और economics से related जो है वो देख सकें तो आज के लिए इतने काफी है बकि इन्शालला कल ओके अल्हाफिस